स्वागत है आपका टीपू सुल्तान यूट्यूब चैनल में। सब कुछ ठीक रहा तो साल के अंत तक आजमगढ़ और सोनभद्र के म्योरपुर एयरपोर्ट से यात्री उड़ान भर सकेंगे। आजमगढ़ में काम पूरा हो चुका है। फिलहाल डीजीसीए की ओर से लाइसेंस प्रक्रिया चल रही है। एक से दो माह के अंदर उड़ान सेवा शुरू हो सकती है। वहीं सोनभद्र के म्योरपुर में भी एयरपोर्ट का काम तेज गति से चल रहा है। कंस्ट्रक्शन सहित अन्य कार्यों को चार से पाँच माह के अंदर पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। तैयारियों को परखने के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के विंग सीएनएस के महाप्रबंधक एस आर महतो टीम के साथ दो दिवसीय दौरे पर हैं। बीते शनिवार को महाप्रबंधक ने एयरपोर्ट का जायजा लिया और ठेकेदारों को गुणवत्ता के साथ तेजी से काम करने के निर्देश दिए। इससे पूर्व उन्होंने आजमगढ़ एयरपोर्ट के उड़ान, ट्रैफिक, अन्य संचार माध्यमों की पड़ताल की। बता दें आपको कि आजमगढ़ हवाई अड्डे के टर्मिनल भवन में एक्स बीस मशीन, एफ I D S और कैमरे पहले ही लगाए जा चुके हैं। सी एन एस के A G M S N Singh व विकास जायसवाल सहित अन्य एयरपोर्ट अधिकारियों ने कई बिंदुओं पर अपनी रिपोर्ट तैयार की। टूरिज्म वेलफेयर एसोसिएशन के अध्यक्ष राहुल मेहता ने बताया कि केंद्र सरकार के रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत हवाई पट्टी को हवाई अड्डा में बनाए जाने के क्रम में म्योरपुर एयरपोर्ट शुरू होने से सोनभद्र सहित आसपास के जनपदों में रोजगार के साधन बढ़ जाएंगे, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा, औद्योगिक इकाइयों की संख्या बढ़ेगी और बाहर के निवेशकों के लिए आने से जिले का भी विकास होगा। आजमगढ़ सहित आसपास जनपदों के लोगों को काफ़ी सहूलियत हो जाएगी, उन्हें बाबतपुर एयरपोर्ट के भरोसे नहीं रहना पड़ेगा। एयरपोर्ट निदेशक आकाशदीप माथुर ने बताया कि सीएनएस के महाप्रबंधक सहित अन्य अधिकारियों ने आजमगढ़ और म्योरपुर एयरपोर्ट का जायजा लिया। इसी साल दोनों एयरपोर्ट पर यात्रियों को सुविधाएं मिलने लगेंगी।